दूसरे फ़ोन की तुलना में यह अच्छा है। इसमें रोने वाली क्या बात है? पैसे की बात करूं तो पैसा कमाना उतना आसान नहीं है। तुम्हारा भाई तुमसे बहुत अलग है। क्या आप इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं? नहीं ना, क्योंकि इन्हें ट्रांसलेट करने के लिए आपको सिर्फ टेंसेस और ग्रामर की ही नहीं, साथ ही साथ एडवांस English structure की भी ज़रूरत होती है। नो प्रॉब्लम, आज की वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं, advance English structure with their meanings and examples. तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आप एक भी वीडियो लेक्चर को मिस ना करें। अगर आप एडवांस English structure की सारी वीडियोस को देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जाकर आप वन बाय वन सारी वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला structure है गाइस, इसमें वाली क्या बात है। कई बार हम लोग हिंदी में ऐसे बोलते हैं, इसमें हंसने वाली क्या बात है। इस तरह के हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप व्हाट्स there to का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। कोई बात नहीं, इसमें रोने वाली क्या बात है, मैं आपको नई दिला दूंगा। आप बना सकते हैं, no problem, what's there to cry, I will get you new one. No problem, what's there to cry, I will get you new one. चलिए गाइस एक और एग्जाम्पल देखते हैं। इसमें पूछने वाली क्या बात है, जो मेरा है वो तुम्हारा भी तो है। आप बना सकते हैं, what's there to ask, whatever is mine is yours too. What's there to ask, whatever is mine is yours too. आज का हमारा अगला structure है गाइस, किसी से अलग होना। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं कि आपके पापा का स्वभाव मेरे पापा के स्वभाव से बहुत अलग है। इस तरह के हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप is a bird away from का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। तुम्हारे पापा का स्वभाव मेरे पापा के स्वभाव से बहुत अलग है, है ना। इस तरह के वाक्य आप अक्सर डे टू डे लाइफ में बोलते होंगे, आप इंग्लिश में बना सकते हैं। Your dad's nature is a bird away from my dad's nature. Your dad's nature is a bird away from my dad's nature. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, तुम्हें पता भी है गांव का जीवन शहर के जीवन से बहुत अलग है। ये तो फैक्ट है गाइस, अक्सर आप ऐसे बोलते होंगे, आप बना सकते हैं English में। Do you even know village life is a bird away from town's life. Do you even know village life is a bird away from town's life. आप इस तरह से इसे English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आज का हमारा अगला structure है गाइस, की बात करूं तो। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं कि मूवी की बात करूं तो मुझे सबसे ज़्यादा ये मूवी पसंद है। इस तरह के Hindi वाक्यों को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप स्पीकिंग ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। पैसे की बात करूं तो मेरे पास खुदरा पैसा नहीं है। ऐसा सेंटेंस आप बोलते ही होंगे डे टू डे लाइफ में, आप English में बना सकते हैं। Speaking of the money I don't have retail money. Speaking of the money I don't have retail money. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, मोबाइल की बात करूं तो मुझे सबसे ज़्यादा वन प्लस एट पसंद है। ऐसे आप अक्सर डे टू डे लाइफ में बोलते होंगे गाइस, इसे आप सिंपली English में ट्रांसलेट कर सकते हैं और बोल सकते हैं speaking of the mobile I like the most OnePlus eight. Speaking of the mobile I like the most OnePlus eight. आज का हमारा अगला structure है गाइस, की तुलना में, है ना। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं इस मोबाइल की तुलना में तुम्हारा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है। इस तरह के वाक्यों को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप कंपेयर्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। दूसरे मोबाइल की तुलना में सैमसंग का मोबाइल सबसे अच्छा है, है ना। कई बार हम लोग दोस्त यार बैठ जाते हैं साथ में और इस तरह का सेंटेंस बोलते हैं। आप English में बना सकते हैं compared to other mobiles Samsung mobile is the best. Compared to other mobiles Samsung mobile is the best. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, प्लेन की तुलना में मुझे रेलगाड़ी ज़्यादा आरामदायक लगता है। आप इसके लिए English बना सकते हैं compared to the plane I find train is more comfortable. Compared to the plane I find train is more comfortable. आज का हमारा अगला structure है गाइस, सबसे ज़्यादा पसंद है। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं, मुझे घूमना सबसे ज़्यादा पसंद है। इस तरह के Hindi वाक्यों को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप लाइक द मोस्ट इज़ का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। उसे खेलना सबसे ज़्यादा पसंद है, वो खेलने के सिवा कुछ करता ही नहीं। आप बोलेंगे He likes the most is playing, he does nothing but play. He likes the most is playing, he does nothing but play. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, मुझे घूमना सबसे ज़्यादा पसंद है और मैं पूरा दुनिया घूमना चाहता हूँ। गाइस इस तरह के सेंटेंस आप अक्सर यूज़ करते होंगे, आप English में बना सकते हैं। I like the most is roaming and I want to visit all over the world. I like the most is roaming and I want to visit all over the world. आज का हमारा अगला structure है गाइस, उतना आसान नहीं है, है ना। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं, पैसा कमाना उतना आसान नहीं है। इस तरह के Hindi वाक्यों को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप इज़ नॉट दैट ईजी का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। गाड़ी चलाना उतना आसान नहीं है जितना तुम्हें लगता है या फिर जितना तुम सोचते हो। एग्जाम्पल देखिए guys, riding bike is not that easy as you think. Riding bike is not that easy as you think. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, पैसा कमाना उतना आसान नहीं है, पैसा कमाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। आप इसके लिए English बनाते हैं, Earning money is not that easy, hard work has to be done in order to earn money. Earning money is not that easy, hard work has to be done in order to earn money. आप इस तरीके से इसे English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आई होप गाइस आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों को कैसी लगी। So thank you so much guys for watching this video. Keep watching and keep learning. Take care everyone.